आई एक सुरू का स्वागत है देखे और सीखे दा नीटिन चैनल में मैं सब के लिए यहाप एक लेडिस सॉक्स लेकर हैं यह फैंसी लेडिस सॉक्स है तचली से बनाना सुरू करता है यानि कि जोती भी कहले से तो सबसे पहले यहाप पर उनकी बात कर ले तो उन मैंने करते भी थाके कुम मोड लेना है नहीं तो फिर अप चेन में आएंगी तो चेन पांच चेन में यहाप इस तरह से लेंगे एक, दो, तीन, चार, और यह पांच चेन बननाने के बाद सबसे पहली वाली चेन में जाएंगे और यहाप इस लिप करते हूँ से जोइंट कर लेंगे चेन बनाएंगे एक दो और ये तीन तीन चेन हम पहली डबल कुर से काउंट करेंगे अब इस रिंग के अंदर डालते हैं हमें डबल कुर से बनाना है दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नोग, दश, गयारण, और ये बारण, टूटल हमने यहाँ पे बारग डबल कुर से बनाके कंप्लेट कर लिया हो sür अब यहाँ पे जो सबसे पहले हमनी चेन मिन बना हो लिएरा Creed क सबसे पहले चेन में जाएंगे मैं यह पे और स्लिप करते हो जाइंट कर लेंगे ठीक है इस तरह से हो जाएगी अब यहाँ पर चैन बनाएंगे एक दो और यह तीन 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 हमारी पहले डबल क्रोसे अकाउंट होगी सेम इसी चैन पर डालेंगे और एक डबल क्रोसे बनाएंगे है यानिकि इसमें एक डबल क्रोसे और हम बढ़ाते हरे चले जाएंगी बारह से चोवीस डिबल क्रोसे बनने पहली राशुनंबर हमारी पास ट्वेट हैथी सटन डान में हमारे पास ट्वंटिफ्स डिबल क्रोसे हो जाएगी तो फ्वंटिफ्स remote क्रोसे करने के बाद फिर म है थार्ड राउंड बताती हूं कि कैसे करना है आपको ठीक है 12 डबल ग्रोसे करना है 24 डबल क्रोसे बनाके हमने यहां पर कम्प्रेट कर लिया सेकेंड राउन अभी यहां पर थर्ड चैन पर जाएंगे वांड टू और यह थ्री यह तीसरे नमबर चैन पर जाएंगे slip करते होगे यानि इस चेन से निकाल के इस चेन से फिर निकाल लेंगे हम अपने क्रोंजे को Auch Chain बनाएंगे एग दो और यह क्योंजेंद परहले डबल क्रोंजें आपके सेटन वाली चेन पर जाएंगे यानि दूसरी णंबर चेन पर जाएंगे यहां पर हम दो दो, एक, दो करते विए इस तरह से हम डबल क्रोसया को बनाएंगे, इस चेन फेक बर और डबल क्रोसया बनाएंगे, पहरी वारी चेन में हमने एक डबल क्रोसया बनाई, दूसरी वाले पे दो डबल क्रोसया, तीसरी वाले पे एक डबल क्रोसया, चाथी वाले पे दो डबल क करेंगे फिर दो फिर एक फिर दो इस तरह से करते हुए तीसरी राउंड को भी हम कम्प्रीट कर लेंगे इस राउंड में हमारे पास ठीक डबल क्रोसे बनकी कम्प्रीट होई यानि 36 डबल क्रोसे पहले में 12 24 और 36 ठीक है अब एक दो तीन तीसरी और चैन पर जाएंगे और यहां पर हम इस तरह से इसे जाइंट कर लेंगे अब इस जगह पर हम चैन बनाएंगे एक दो और यह तीन तीन चैन नमारी पहले डब क्रोसे हो गई एक चैन लेंगे फिर इसी चैन पर दो डबल क्रोसे और बना लेंगे एक डबल क्रोसे और इसी चैन पर एक बार और तो दो डबल क्रोसे हो गई ठीक है दो डबल क्रोसे करने के बाद देखिए एक और दो चैन लेंगे क्रोसे फे धागा ले ले अब यहां से तेखे एक और दो डबल को से चोड़ देंगे नीजी से तीसरी बाली डबल को चैपके लिगे है कि अब यहां से डबल को से बनाना शुरू करेंगे तो फिल्फ प्रण भी हमारी complete होने को आई है ठीक है तब यहां पर हम दो चैन लेंगे एक और दो ठीक है यहां पर एक और दो चैन छोड़ते गए हम यहां पर सबसे पहले जो हमने ही चैन बनाई थी यहां पर इस तरह से यहां पर इंदर रहेंगे यहां पर हमने इक ट को से है यहां यह में एक डालेंगी है यहां पर हमें हाँ यह दूसरी डबल खोजी यह फिर एक चैन और फिर फेर इस जगऴ पिर Sm •So • Rod बनाएंगे हमारी 55 रांट चल रही है आपको मैं बता दूँ जब भी यह cell design बनेगी तो जो हमारे पास की जो यह वारे दू डबल क्रोशे दिखे रहे हैं चेन के बगल में एक और दो इसमें हमें नहीं बना रहे हैं यह जितनी हार्ड राउंड बनाइगे यह दोनों में नहीं बनाएंगे इसके बाद जितनी विय sneaking हमारी है डूबल को य। li Bu बनाएंगे हैं सिर्फ इतना ध्यान ना बाद बिकी बहुत इजी है अब देखे क्या करना है यहाप पर हमने बना लिया अब दखे अब जो सेल की पहली बाली डूबल को से इसे छोड़ देंगे घूर बाद वाली यह इसमें बना लेंगे क्रोशे पिद्धागा लेंगे दो चिन के स्पेस में अब हम यहाँ पे दो डबल क्रोशे फिर से बना लेंगे एक डबल क्रोशे और यह दूसरी डबल क्रोशे अब इस रांड में आपको हर एक double crochet के पर एक double crochet करते हुए आएंगे और यहां पर भी दो double crochet बनाने के बाद पे slip stitch से joint करेंगे अब यह देखिए पांच वी रांड हमारी complete होने को आई तो इस chain के अंदर ढालेंगे यहां पर दो double crochet बना लेंगे एक और यह दो अब जो हमने chain बनाई है एक दो और यह तीन तीसरी वाली chain पर जाएंगे slip करते हुए से हम joint कर लेंगे chain बनाईगे एक दो और यह तीन ठीक है अब देखिए इस तरह से बन गई अब हमें इसमें और इसमें नहीं बनाना ठीक है तो यहां पर देखिए एक double crochet से बनाएंगे इस और यहां पर हम दो double crochet है एक chain और दो double crochet बनाएंगे एक हो गया यह दो ठीक है अब देखिए पर धागा लेंगे अब देखे यह वाली जो डबल को से इसे हम छोड़ देंगे यह वाली अब इसके बगल में जो है इसमें बनाएंगे एक डबल को से हैं और इसमें भी बनाएंगे इसमें इस तरह से देखे हमारे पास कितनी डबल को से हो जाएगी इस राण पहले में तो दो थी एक और दो उसकी बाद होई हमारे पास देखे एक दो तीन चैर पांथ शे बनगे इसकी बार फिर है एक दो तीन चार पांथ शे साथ आठ अब यहां पर हम दो चेन लेंगे एक और यह दो जैसे हम और यहां से करते हुए आएंगे लास्ट के दो चेन हमें चोड़ देना यह और यह चोड़ देंगे इसके बाद दो चेन लगाते वे इस सहां पे हमने स्लिप इस्टइश करते हैं के जाइंट कर लेना है तो देखे यह रण भी मारी कंपलीट होने को आए एक दो तीन चा तरह से करते हैं हमें टोटल यह 11 राउंड तक कम्प्रिट करना ठीक है तो मैं सुन्झा देती हैं कि इस तरह से जैसे इस राउंड में हम आ गए साफ़ी राउंड पर हम इस डबल क्रोशे को पर बनाएंगे एक डबल क्रोशे ठीक है चेन हो गई दूसरी डबल क्रोशे फिर सबस्ति सेंद भीजन टीक है अब जो ही चेन दिख रहे ही वाली है इसमें हमें बाना बाड्या इसके बीच में दो डबल क्रोशे एक चीन डोडबल क्रोशे बनाएंगी फिर इसकी बगघर वाली जो चैन से यह जबल को से इसमें नहीं बनाना फिर एक दो तीन डबल को से बनाएंगे अब देखिए जो गैप आई है गैप में फिर से दो डबल को से बनाएंगे इसके पूरा राउंड बनाते हुए आएंगे फिर यहां पे दो डबल को से बनाएंगे फिर उसके अगली राउंड में देखे जैसे इस तरह से में दो गैप लगाई उसके अगली वाली में फिर हमने इसे दो डबल कोर से बनाती है इस गैप को भर लिए फिर हमने यहां पर गैप बनाई फिर इसके अगली वाली में यहां पर दो डबल कोर से बनाती है गैप को भर लेंगे तो इसी तरह से करते है हम total 11 round complete करती हूं फिर आगे आपको दिखाती हूं तो यहां पर दीखे हमारी total 11th round हमारी complete हो गए तो यहां से count करते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और 11 ठीक है अब देखें यहां पर यह जो gap है gap के से लेकि इस gap तक हमारी कितनी double cross है एक्स्टा बनी हुई वह देख लिए ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो ठीक है यहां जो हमने एक चेन का बनाए वह इधर फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो इधर को भी आपको count करना यह दो भी जो gap है अब देखी क्या करना हमको यहां से जो हमने एक चीन लिये यहां से लेकि गैप में जो हमने आपनगे eins का इहां से count कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ 18 और अशरे अंब तक अबशीbig कर मेरे को थिके राउंड 12 चल रही है यह ने 12 राउंड चल रही है हमारी 11 डाउन कम्पleet हो गई हमारी भागे कम ने कट कर दिया अब इस जगह समसे जॉइंट करेंगे तो पहले हम यहां पर गट लगा लेता है आप देख्धिए यहां से स्टार्ट करेंगे यहां से आपको बनाते होर पीछे राउंड से घुमते यह आके यहां तक बनाना यह जो दूर डबल कुल्स है हमारी ग्याप में है, इसे भी चोड़ देंगे यहां तक हमें बनाना है तो अगर यहां करते हैं कि अगर वीडियो आज की पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दें ड्रोण वेडियो को लाइक नहीं करती है और चैनल में पहली बोले तो एयारा डेयर डबल कर सेट करती हुं हमने यहांप कि यहाँ याने 11 ुवित फिर छोड़ती है आप चेर्प की बारपने दुक्लोस्य किझे आ तर गतुके आपको से कुसे बनाना है से बारा तेरा और चाओदा सेम बनाएंगे हम ठीक है तो बता देती हम इस रिक्ड के हुए जाना है डबल क्रोसे पीछे से जितनी भी डबल क्रोसे सभी में बनाएंगे सिर्फ जो ही गैप में जो दू डबल क्रोसे दीख रहे हैं इसे आपको छोड़ देना है या फिर इधर से काउंट कर लें आप एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और एक ही ग्या कि कंप्लीट करने के बाद ही कि अब यहां पर हम चेन लेंगे एक दो और यह तीन अब तेरवी लाइन पर आ जाते हैं राउंड थर्टीन हम इधर से डबल क्रोसे बनाते हुए यहां तक आएंगे जहां हमने स्टार्ट किया है इधर से घुमते हुए हम करेंगे इस तरह से लेंगे तो जबंध यही 22 डवल टोल को फिर से हम बनाएंगे इस तरह से पलटते हुए किya ओर रहां को बीकविट करते हैं यहां तर फिर चैना स्च stomus 500,000 हेंको ना गाता साथ दूर्ण था या पर यहां पर देख के बारा्त यहां ए्यां पर देखिये कंप न सोपल, करा छाएं पक्राइमने कमने से मेफ बना ली टिक हैं यहां को के ना कि कि यहां पेंगे यहां पर कर लेंगे फिर से दोड़ कर लेंगे अब को से भालेंगे इसके दागा लेंगे इसके बीच में हम इस तरह से इस डिचाइन बनाएंगे एक डबल है दो डबल क्रोश है एक चेन और फिर से दो डबल क्रोश है एक डबल क्रोश है और दो डबल क्रोश है ठीक है पर धागा लेंगे अब जो पहला डबल क्रोश आता है इसे आप यहां जो हमने बनाये हुआ है तो तीसरी नंबर चेन पर जाते हुए हम इसका सिलिप करते हुए जोयंट कर लेंगे इस तरह से लेंगे और सिलिप करके जोयंट कर लेंगे ठीक है चेन बनाएंगे एक दो और यह तीन अब देखें थिया हमारी 14 वी रांड कंप्लेट हो ठीक है अब यह पंदर वी राउंड सुरूर हो रही है 15 16 17 ठीक है और 18 इन तीन राउंड को सॉरी नहीं एक राउंड और कर लेती हूं उसके बाद यह पंदर वी लाइन है तो यहां पर देखी किस तरह से बनेगी इधर से सारे डबल कोर्शया बनते हुए हम यहां तक आ रहे इस जगह पर ठीक है उसके बाद फिर आगे दिखाते हूं 15 डाउंड यहां से फिर से डबल कोर्शया करते हुए आपको यहां तक आना फिर आगे दिखाते हूं कि क्या करना तो देखे 15 डाउंड हमने यहां तक कम्प्लिट कर लिए अब जह हमने 9 चेन बनाई है इस 9 चेन म पांच सिंगल क्रोश है छे सिंगल क्रोश है साथ सिंगल क्रोश है आट सिंगल क्रोश है और यह 9 सिंगल क्रोश है ठीक है इस तरह से हमने 9 सिंगल क्रोश है कर लिया अब क्रोशया पर धागा लेंगे अब जो सेल डिजाइन है सेल के अंदर हम सेल डिजाइन बनाएंगे इ दब्ल क्रोशें जैन लेंगे करेंगेा थी से यहां को यहां के हमें 15 सिंगल रूज लेंगे इस तरह से लेंगे हलका से उपर उठाते वे करें एकदम टाइट नी बनाना हलका सा लूज ठीक है इस तरह से यह तीन हो गई चार पांच छे शे शाथ आठ और यह नौ ठीक है अब यहां पर आके से जोइंट के रहेंगे जो हमने तीन चेन बनाई हुई है इस चेन पर यहां पर हमारी 15 वी लाइन कंप्लेट हो गए 15 राउन यहां पर हमारी कंप्लेट हो जाती है अब 16 17 और 18 यानि की 16 17 और 18 सेम एक ही जैसी बनेगे यहां से start करेंगे double crochet बनाती हुए यहां से start करना double crochet बनाती हुए यहां से करेंगे फिर यहां पर आके इसे रोकेंगे ठीक है यानि 32 double crochet के पास यहां पर फिर इदा से घुमेंगे फिर आके यहां पर stop करेंगे फिर इदा से आएंगे और यहां पर इसके बाद फिर आगे दिख तो एक डूबल टूबल से के वकर बढ़ तीस डूबल से अब देखेएगे अब 19-2 राउंड से हम यहां पर फंदे को घटाना है तो एक, दो, तीन चेन मना ऑपने है हमने सबसे पहले हम आर्ट यहां पर बना लेंगे और डूबल से आर्प डूबल को से हम इधर चोड़ दे दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आठ, ठीक है? आठ, डबल कोई से हमने इधर भी बना लिया, टोटल एट डबल कोई से बनाएं, ये अब यहाँ पर देखिए, किस तरह से घटाएंगे, पहले कब अग्ले वाली डबल कोई से में डालेंगे, और इस तरह से तीन पन्दे हो जाएंगे, एक साथ बंद करना है, यहाँ पर पर देखिए, फिर से फंदा लेंगे, इस तरह से तीन हो गई, इस तरह से ने दो बार घटाया, पर डबल क्रोशा जिस तरह से बनाएंगे, बनाना पूरा नहीं है, यहाँ पर रखते हो जाएंगे, फिर उसके अगली वाली चेन पर लेंगे, और इस तरह से फंदा निकाल से, यह गई, पांच, फिर से लेंगे, एक, दो, छे बार हमने पंदे को घटाया, साथ वार फंदे को घटाया, फिर से लेंगे, और यह आठ वार हमने फंदे को घटा दिया, ठीक है, अब इस निसान को यहाँ पर खोलेंगे, इधर हम आठ डबल क्रोशा बना लेंगे, 19, 20, 21 और 22, इसमें हम चारो में फंदे को घटाएंगे, इसमें फंदे को घटाने से पहले दोनों साइट का हम आठ डबल क्रोशा बना लेंगे, और बीच में जो भी आएगी, उसी फंदे को हमें घटाना है, ठीक है, चले, आठ डबल क्रोशा कर लेंगे, पलटते भी दिखा रहें, राउंड बीच के लिए हमने देखे यहां पर आठ डबल क्रोशा बना लिए, ठीक है, 20 राउंड इह हमारी चल रही है, पहले सबसे पहले हमने यहां पर डबल क्रोशा कर लिए, एट पर हमने इधर निसान लगा लिए, अब जो बीच में फंद है, इसी को हमें घटाना है, तो क्रोशा कर लेंगे, एक बार हो गया, फिर अगली वाली चेन पर लेंगे, यह दूसरी बार, तो यहां पर तीन फंद को एक बार बंद करेंगे, तो एक बार हो गया, फिर उस और फिर से एक बार, तेस राउंड में हमने चार बार में फंदे को घटाया, अब यहां पर आठ डवल क्रोशे बना देंगे, तो इस तरह से हमारी यह राउंड बिस कंप्लीट हो जाएगी, आ गए राउंड 21 पर यानिकि 21 राउंड पर आ गए हम, अब यहां पर देखें, अब बीच में जबर इसे हमें बंद करना है, ऐसे लेंगे, एक बार, फिर उसके अगली वाली चेन पर लेंगे, यह दूसरी बार, ठीक है, तीन पंदे एक साथ बंद कर दिए, एक बार हो गए, इस राउंड में आपके दो ही बार पंदे बंद होंगे, एक लिए हमने, एक और यहाँ पर चेन है, ठीक है, तीनों को बंद कर दिए, अब यह से निस्यान को खोलते हुए, यहाँ पर आठ डबल क्रोशे बना लेते हैं, एक इस राउंड हमारी यहाँ पर कम्प्रिट हो जाएगी, एक इस बार राउंड, राउंड ट्वेंटी टू, यानि बाइस बा हमारी आठ डबल क्रोशे, एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यहाँ पर आठ डबल क्रोशे करने के बाद यहाँ पर देखें, हम धागे को कट करेंगे, उसके बाद आगे किस तरह से बनेगी, वो में दिखाती हूं आपको फिर, अब देखें, यहाँ पर यहाँ हील बन गई, ठीक है, यहाँ पर, एड़ी पास, यह उपार आ जाएगे, तो, अब किस तरह से बन करना, अब देखें, यहाँ पर इन फंदू को बंद कर देना चाहिए, तो, धागे को कट करके, आप सुई से बंद कर लें, या फिर आप करोशे के मदद से बंद कर लें, त अब देखें, इस तरह से बंद दालें, इस धागे को खीचते विधर लाएंगे, ठीक है, अब इदर पलट जाएंगे, पलटने के बाद देखें, एक चेंड ले लेते हैं, अब इस के बाद इस चेंड में डालेंगे, और अगली वाली चेंड में, ऐसे लिए हमने और इस निकाल दिया ठीक है फिर इस चेंट पर लेंगे फिर अगली वाली चेंट पर डालेंगे धागा खीचते वे लाएंगे और स्लिप करते विस चेंट से निकाल लेंगे इस तरह से घरते हैं अब देखिया कैसे बनाना हमेज़ अब यह जहां से हमने देखिए यह बैट डिजाइन जो बनाई है इसे छोड़ देंगे ठीक है इसके बगल से जो डिजाइन है देखिए यहां से यहां से लेंगे इस डबल क्रोश है कि बीच सेने यह जो लाइन जो जारी है हमारी इस लाइन को छोड़ते है दूसरी लाइन यहां से हम क्रूस से डालेंगे तो या हो गए 1 2 और यहती तीसरी वाली के यहां तक बनाएंगे हम पिस जगापल ठीक है और इधा से डॉबल क्रोस करें कि तहीं चूड़ से अथे नहीं यह है कि यह दो करते हुए हमें डबल को से बनाना है ऐसे लिए हमने अब यहां से बनाएंगे देखिए यहां से बनाते हम डबल को से करते हैंगे और इधर का यह डबल को से छोड़ देंगे यह वाली यहां से स्टार्ट करेंगे यह बैल्ट वाले के पास से दूसरे बैल्ट वाले तक का जो थिख़ोपे अंग सफली सठोब तोटल यहां पर इसे चोड़ देना इसकीबाद यहां से लेकिए हमें टुटल श apples الخ hisade haas कि अपनाना है एक है अच्छली बना लेती हूं इसके दिख़त हूं तोटल हमने यहां याँ पर double crochet बनी हूए इस double crochet के पर हमसे double crochet बनाना है य। एक double crochet cha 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 से जोइंट कर लिंगे अब कि अब यहां से लेंगे फिर एक दो और यह तीन जैन अब जितनी वे गोधस हैं डू कर से बनायी प्रीक हां कि यहां यह थे लेगे यह से डूबल दुबार से बना गर बनानों इसकी तरह से ले से ए artifacts सिंगल क् चार सिंगल पांच सिंगल उसे हैं। छे सिंगल स्थ सब disappears यहां पर से फ़र्स वाली जहां इस तरह नविएंगे होगा फिर ऐस तरह से निकाले लेंगे फिर अगली वाली इपिसे वालीएंगे फिर इसके अगली वाली जो chain है यहाँ पर chain space है यहाँ पर डालेंगे एक single crochet करेंगे फिर एक दो तीन chain लेंगे इस chain को इस तरह से उठाना आपको ऐसे लिया यहाँ पर इस तरह से design बना लिया थिक है फिर अगली वाली में लेंगे एक single crochet, फिर इसके अगले वाले में, एक single crochet लेंगे हम, इस तरह से, फिर एक, दो, प्लेन चेन लेंगे, ऐसे उठाये हमने, ऐसे लिया, इस तरह से कर लेंगे, ठीक है, अब यहाँ से 9 single crochet करेंगे, बीच में हमारी कुछ कुछ इस तरह से डिजाना आए जाएगी इस रे मिने ने बनाया अनने तो प्लेन भी बना सकी हैं. अब यहां पर जो मारी हमारी चेन है इसमें हम 9 सिंगल क्रोस आय닝 कर लेते हैं इस तरह नव राउंड तक ही बनाए तो मैं यहां पर फैर में डाल की दिखा देती हूं कि किस तरह से लगेगी तो कुछ इस तरह से सॉक्स आएगे हमारी यह नीचे से कुछ ऐसी है यह एडी साइड में कुछ ऐसी ऊपर साइड में चाहे तो एक राउंड और उपर से है अलग से अप लगाकर बना सकती है इसमिए और चाहे तो यहां पर भी आप मोती लगा सकती हैं जैसे एक दो तिन या को इस ट्रॉन लगा सकती हैं इसमें कितनी प्यारे कितनी खूसक लग रहे हैं बहुत जल्दी बनके रेडी भी हो जाती है तो में इत करती हूं कि आज का वीडियो अब सबको अच्छा लगा हो तो प् जन्ते कुछ न्यू वीडियो के साथ थैंक यू